लोजपाद्यक शिराख पास्वान का क्या भविश्य होगा NDA में ये हम सब के सामने बहुत जल्द होगा क्योंकि ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं आज राजसभा के नॉमिनेशन की शुरुवात हो चुकी है ऐसे में कयास लगाए जा रहे है कि शायद चिराख पास्वान की मा रेनू पास्वान को राजसभा में राम विलास पास्वान की जगह पे सीट मिल जाएं लेकिन जेडियू ऐसा बिलकुल नहीं होने देना चाहती है और बीजेपी के तरफ से भी कई चेहरे सामने निकल कर आ रहे हैं और ऐसे में ये बाते अब हो रहे हैं कि शायद चिराख पास्वान की जो मा है रेनू पास्वान सायद राम विलास पास्वान की जगह पर आ जाएं लेकिन आपको पता दे कि 14 दिसंबर को राजसवा की सीट के लिए चुनाओ होने है और 3 दिसंबर को नॉमिनेशन की अंतिम्ति थी है इसी बीच पटना की कमिशनर संजय अगरिवाल ने प्रेस कॉन्फरेंस किया और उस प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान क्या कुछ कहा सबसे पहले आपको सुनिए मतलब जो मतबत्र होगा उसमें नोटा जो आम चुनाओं में रहता है वो इस इलेक्षन में नहीं रहता है उसकी कमिशन की चिठ्री आ गई है तो आप लोगों को यह सारे नोटिफिकेशन और अधिसुषना की कॉपी उप्लब्ध करवाई गई आज ही निर्वाचन आयोक के द्वारा सुबह नो वजे इस पूरे चुनाओं के लिए अधिसुषना जारी कर दी गई है और अधिसुषना की प्रती आप सब को अभी लोकर्स है और वह उनके सुची विधान सभा और इलेक्शन कमिशन से हमें प्राप्त हो जिती है इसी क्रेट की थी स्री राम बिलास पाश्वान जी के आखिसमिन मिधन से और वह वेकेंसी को पूरा करने के लिए आज नामंकर का का क्याक्रम प्रारम हो गया है इस बार अंडले आयुक को निर्वाची पताधिकारी बनाय गया है और उनके सहयोग के लिए तीन सहयक निर्वाची पताधिकारी है और आज से नामंकर की प्रक्रिया चालू हो गई है नामंकर की अंतिमतिती तीन दिसंबर 2020 रहेगी और इसके बीच में 28 तारीक को निगोशेबल इ अवकास है लेकिन निगोशेबल इंस्टूमेंट एक्ट में अवकास निया इसलिए उस दिन नामंकर लिये जाएंगे तो तीन तारीक तक जो भी वक्ति छुख हैं वो तीन बज़े तक अपना नामंकर दाखिल कर सकते हैं चार तारीक को इसकी स्कूटने की जाएगे और सा तारीक तक लोग नाम वापस ले सकेंगे यदि साथ तारीक के बाद मद्दान की आवशक्ता पड़ती है तो 14 दिसंबर को मद्दान होगा और मद्दान विधान सभा के उपर जो वाशनाले कक्ष है उसमें मद्दान की प्रक्रिया होगी और उसी दिन काउंटिंग हो करके रिजल खोशित किया जाएगा जो लोग जो भी महानुभाव नामंकर दाखिल करना चाहते हैं वो नामंकर पत्र की प्रती यहां प्राप्त कर सकते हैं इसके अलावा जो सिक्योर्टी मनी डिपॉजिट करना है वो भी इस कारेले में जमाव कर सकते हैं जो 10,000 रुपे सामान प्रापत्र दाखिल करना आनिवारे हुआ जैसे अन्य चुनाओं में आवश्यक होता है जो भी अगर राजनितिक दलों से खड़े हैं तो उन्हें अपना प्रापत्र ए और बीवी में देना पड़ेगा और अन्य कागजात हैं उसकी सुची है उनको उपलगत करवाने पड प्रापत्र देखते वें जो सभी प्रिकॉशन चुनाओं में लिए जा रहे हैं उसके लिए निर्वाचन आयो करने देश है कि वह सभी प्रिकॉशन निर्वाचन में लिए जाएंगे और इस पुरे निर्वाचन के लिए मुख्य निर्वाचन पतादिकारी प्रेक्षक के रूप में और जरुक रूप में इलेक्शन कमिशन के द्वारा नुक्त किये गया है तो यह सारी प्रेक्रिया है नामांकर इसी कारेले कक्ष में पीन तारिक तक होंगे और इसके लिए हम लोगों ने विधान सभा के माननिय सची तथा सभी माननिय सदश्यों को इसकी जानकरी विधान सभा के माध्यम से उपलत तराने के अनुरूत किया है और इसके लिए जो पारदर्शिता के तहट ये पुरा चुनाओ करवाए जाएगा और इसके लिए सभी ववस्ताइं की गई है पूरी ववस्ता का वीडियो रिकॉर्डिंग और अन्य कारे जो आवश्यक होंगे वो किये जाएगा बता दें ये देखना बहुत खास होगा कि कौन इस बार चुनाओं में जीत कर राम विलास पासवान की सीट पर आता है और कैसे चिराग पासवान इस गेम को सुलजा कर जेडियो और बीजेपी को मनाते हैं कि आखिर उनकी मा को राजसवा में पहुचा दिया जाए राम विलास पासवान की उन्हें सीट मिल जाए ऐसे तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं हेडलेंस बिहार के साथ अगर आपने हमारे यूट्यूब चानल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दवाना ना भूले धन्यवाद